So hello guys and welcome back to my channel. तो गाइस आज हम लोग बात करने जा रहे हैं टाटा नेक्सॉन की सीट बेल्ट के बारे में। तो इसमें आती हैं फाइव पॉइंट सीट बेल्ट, जिसमें से एक होती है जो ड्राइवर साइड हमारी दी हुई है, वो वाली जिसका कि लॉक आपको यहाँ पे मिलता है। एक होती है पैसेंजर साइड जिसका कि लॉक आपको यहाँ पर मिलता है। ये वाली जो दोनों सीट बेल्ट है ये हमारी प्री टेंशनर्स के साथ आती हैं। तो प्री टेंशनर्स का मतलब होता है कि जैसे अगर आप इसको नॉर्मली खींचेंगे तो ये आप देखेंगे ये खींच रही है, लेकिन जैसे ही आप इसको झटके से खींचेंगे, लाइक अगर मैं यहाँ से पकड़ के इसको झटके से खींचता हूँ तो ये आप देखेंगे ये लॉक हो गई। मैं आपको फिर से दिखाता हूँ, ये ये लॉक हो गई। तो इसका मतलब ये होता है जैसे ही इम्पैक्ट पड़ता है तो गाड़ी यहाँ पे आपको लॉक कर देती है। तो झटके से अगर आप इसको खींचेंगे तो ये लॉक हो गई है यहाँ पर। इसके बाद अगर हम चलते हैं रियर सीट में, तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया इसमें आती है फाइव पॉइंट सीट बेल्ट्स। तो एक सीट बेल्ट वहाँ पर ड्राइवर साइड, एक यहाँ पैसेंजर साइड ये वाली, उसके बाद ये रियर पैसेंजर्स के लिए एक और उस तरफ वहाँ पर दो, तो चार तो हो गई। अब आप सोच रहे होंगे फाइव पॉइंट्स है तो पांचवी सीट बेल्ट कहाँ है? पांचवी सीट बेल्ट आती है इस सीट के नीचे। तो जैसे ही आपको अगर पांचवी सीट बेल्ट को एक्सेस करना है तो आपको ये सीट उठानी होगी। ये सीट आप ये यहाँ से उठेगी और ये वाली जो सीट है वो ये यहाँ से उठेगी। तो आप इसको देख सकते हैं ये पूरी सीट ऐसे उठ गई है, ये पूरी सीट ऐसे हो जाती है। ये यहाँ पर इसके लॉक्स लगे हुए हैं। ये अगर आप इसके बाद ये वाली सीट को फोल्ड कर देते हो, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, इसको अगर आप देखेंगे तो ये पूरा का पूरा एक फ्लैट बेड बन गया है यहाँ पर। तो अब हम इसको उठाते हैं और ये वापस लॉक हो गई है यहाँ पर। जो फाइव पॉइंट सीट बेल्ट की मैं बात कर रहा था, वो वाली जो पांचवी सीट बेल्ट है वो ये है, वो मिडिल पैसेंजर्स के लिए है। क्योंकि टाटा नेक्सॉन एक फाइव सीटर कार है, तो ये वाला जो बकल है ये है उस वाले पैसेंजर के लिए जो कि यहाँ पर बैठेगा। इस वाले पैसेंजर के लिए ये वाला बकल है, आ, ये वाला अगर आप देखेंगे ये वाला बकल है। और जो ये तीसरा बकल आप देख रहे हैं ये इस वाली सीट बेल्ट के लिए है। तो ये यहाँ पर आपको मिलती है सीट के नीचे। तो अगर आप देखेंगे तो अगर आप इसको यहाँ नीचे कर देते हैं ऐसे और एक बकल उधर से निकाल लेते हैं, जैसा कि मैं आपको एक मिनट दिखा रहा हूँ, और यहाँ पर से अगर आप एक बकल निकाल लेते हैं और उसके बाद इस सीट को अगर आप दबा देते हैं तो आपके सारे बकल्स यहाँ से और यहाँ से बाहर आएंगे। तो तीनों बकल आपके, ए, दो बकल यहाँ से बाहर आएंगे और एक लॉक यहाँ से बाहर आएगा, सॉरी।
तो ये वाली जो सीट बेल्ट है, ये डायरेक्टली आपकी जा कर के इसमें लग जाएगी। और जब आप बैठेंगे तो आप इसको अपने हिसाब से टाइट और लूज़ भी कर सकते हैं। सो that कि जो बीच वाला पैसेंजर है वो भी सेफ़ रहेगा और टाटा नेक्सॉन ने इसकी पूरी सेफ्टी का ख्याल रखा है कि आप कहीं भी इधर उधर ना हिलें। और जब भी इम्पैक्ट हो तो आप यहाँ अपने कमर से बंधे रहेंगे सो that कि आप ज़्यादा आगे भी ना जाएँ। ये और जनरली ये सीट बेल्ट यहाँ नीचे रहती है क्योंकि इंडिया में कोई पीछे सीट बेल्ट लगाता नहीं है। इस वजह से अंदर ही रहती है but five point seat belt का मतलब ये है कि इस सीट के नीचे भी हमारे पास एक सीट बेल्ट दी हुई है, जो कि सीधे जा कर के वहाँ पर लग जाएगी ताकि बीच वाला पैसेंजर भी सेफ़ रहे। उम्मीद है आपको ये शॉर्ट एंड सिंपल वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.